गाइस आज तो खुशी मनाने का दिन है, लड्डू बांटने के दिन है, क्योंकि हमारा इंडिया ग्रैंड फिनाले में पहुंच चुका है और फाइनली इस मैच को जीत भी सकती है। लेकिन कैसे, सब कुछ बताने वाला हूं, क्योंकि पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के इतिहास में ऐसा हुआ है कि दोनों टीमें एक भी मैच अब तक नहीं हारी है और सीधा ग्रैंड फिनाले में प्रवेश कर ली है। तो आज फाइनली मैं बताने वाला हूं कौन सी टीम किस पे भारी पड़ने वाली है, कौन सी टीम इस मैच को लेके जा सकती है, बस आपको बताना है आपका फेवरेट कौन सी टीम है और आपको क्या लगता है इस ग्रैंड फिनाले को अपने पाले में कौन सी टीम कर सकती है। फटाफट से कमेंट करना स्टार्ट कर दो ताकि मुझे भी पता चले इस मैच को कौन जीतने वाली है, कौन सी टीम जीतने वाली है। और आज के इस वीडियो में मैंने गिवे भी रखा हुआ है, तीन तीन गिवे रखा हुआ है। पहला giveaway first like first comment का, दूसरा गिवे सुपर कमेंट का और तीसरा गिवे इस वीडियो में एक सवाल मैं पूछने वाला हूं जिसका आपको आसान जवाब देना है। और साथ ही दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं एक एक खिलाड़ी का परत खोलने वाला हूं, एक एक खिलाड़ी का डेप्थ एनालिसिस करने वाला हूं। जैसा बैक टू बैक आप सारे मैचों में अच्छी विनिंग कर रहे हो, ठीक वैसा ही आज के इस मैच में एक तरफा विन करने वाले हो। अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया ना भाई, तो एक तरफा विन करने वाले हो। जरूर से पूरा वीडियो देखना। और आगे मैं आपको सीबीसी का कंटेंडर भी ऐसा बताने वाला हूं ना, जिसके इर्द गिर्द आपको दूसरा कोई खिलाड़ी नजर नहीं आने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ग्रैंड फिनाले का मैच है ये India versus South Africa, India versus South Africa. और जो वेन्यू होने वाला है वो केंसिंगटन ओवल ब्रिजटाउन बारबाडोस के अंदर ये मैच खेला जाने वाला है 29 जून 8 बजे रात को। आज के इस वीडियो में मैं क्या-क्या कवर करने वाला हूं, तो कॉमन प्लेयर डेप्थ एनालिसिस करके देने वाला हूं। इस मैच में कितने कॉमन प्लेयर फाइनली मैं आपको बताने वाला हूं। लोग भर भर के अपनी टीमों पे इंडिया के सारे प्लेयर लेके जा रहे हैं और दो ही ऐसे प्लेयर हैं जिनको साउथ अफ्रीका की टीम से उठाया है। वो कौन से प्लेयर है फाइनली मैं बताने वाला हूं, और कौन-कौन से बड़े प्लेयर आज के इस मैच में फ्लॉप हो सकता है और कौन सा कम सिलेक्शन वाला खिलाड़ी आज के इस मैच में आपको Grand League तक पहुंचा सकता है, सब कुछ एक एक करके बताने वाला हूं। हम जानने वाले हैं कि आज के इस मैच में रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव या हार्दिक पांड्या कौन अच्छा परफॉर्म करने वाला है। बॉलिंग सेक्शन से कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह कौन विकेट से लेकर जाने वाला है ज्यादा से ज्यादा। उसके बाद बात करने वाले हैं क्विंटन डिकॉक क्या आज के मैच में फ्लॉप जाने वाला है, या फिर एच क्लासन का बल्ला चलने वाला है, डेविड मिलर चलने वाला है, उसके बाद Marco Jansen, Kagiso Rabada, Anrich Nortje, इनमें से कौन फ्लॉप जाएगा, कौन अच्छा परफॉर्म कर सकता है, सब कुछ एक एक करके मैं बताने वाला हूं। उसके बाद ट्रम्प कार्ड प्लेयर भी आपको बताने वाला हूं। चार ऐसे ट्रम्प प्लेयर बताऊंगा ना जो Grand League में आपने रोटेट कर लिया, बहुत अच्छे रैंक पे जाओगे। उसके बाद मस्ट है पिक जिनको आप सारी टीमों पे लेके जा सकते हो। उसके साथ ही आपको प्लेयर मैचअप भी देखने को मिलेगा, साथ में और भी बहुत सारा कुछ आपको यहां पर देखने को मिलेगा। अब सबसे पहले दोस्तों रिक्वेस्ट है आपसे, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब सबसे पहले कर लो, क्योंकि आने वाले सारे मैचेस में कवर करने वाला हूं और एक से बढ़कर एक डेप्थ एनालिसिस करके मैं सारे मैचों का prediction देता हूं, तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल चैनल है। जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, नीचे लाल बटन दिख रहा होगा और साथ में बेल आइकन को जरूर से ऑल पे सेट कर लेना। साथ ही आपको Telegram Channel से ज्वाइन हो जाना है, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में टॉप पे पिन किया हुआ मिल जाएगा, जहां आप बड़े आसानी से Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर सब कुछ मैं फ्री में देता हूं और सारे अपडेट्स आपको यहां पर मिलते हैं फैंटेसी से रिलेटेड। जितने भी मैचेस होते हैं ना, सारे मैचों की टीम भी मैं आपको देता हूं, जो जो यूनिक टीम होती है, और भी बहुत सारे अपडेट्स मैं देता रहता हूं जो कि फ्री में होता है। तो ये सब करना जरूरी है, कर लो फटाफट से। चलो अब यहां पर हम बात कर लें पिच रिपोर्ट की। तो भाई मैं आपको बता दूं, ये जो पिच है ना भाई, ये बल्लेबाजों के भी मुफीद है और बॉलर्स के भी मुफीद है। यहां पर तेज गेंदबाजों को उछाल के साथ साथ स्विंग भी मिलता है, तो यहां पर फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा विकेट्स गिरते हैं। लेकिन इसका लॉजिक क्या होने वाला है, क्या आज के इस मैच में फर्स्ट इनिंग में अच्छे खासे विकेट्स गिर सकते हैं, क्योंकि सामने स्ट्रॉन्ग वर्सेस स्ट्रॉन्ग का कॉम्बिनेशन है। अब ये सब कुछ एक एक करके मैं आपको बताऊंगा। साथ ही आपको बताने वाला हूं वेस्ट वेन्यू स्टेट्स, तो देखेंगे यहाँ पे वेस्ट इंडीज का है 224 रन, वहीं पे लोएस्ट स्कोर अफगानिस्तान का 80 रन। आगे और भी फैक्ट हम जान लेते हैं इस ग्राउंड से रिलेटेड। तो देखो यहाँ पर टोटल मैचेस जो खेले गए 32 खेले गए हैं, लेकिन जो खेले गए मैच 30 ही खेले गए, मतलब दो मैच का रिजल्ट कुछ भी नहीं आया, ठीक है ना। बैटिंग फर्स्ट करने वाले ने 19 मैचेस को विन किया, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाले ने 11 मैचेस को विन किया। अब एवरेज स्कोर देखेंगे तो एक का है। अब यहां पर जो भी टीम टॉस जीतेगी, क्या वो फर्स्ट बैटिंग करना पसंद करेगी या फिर बॉलिंग, ये जरूरी है जानना। तो वो फर्स्ट बैटिंग करना पसंद करेगी, क्योंकि एक तो प्रेशर वाला मैच भी है यहां पर, मतलब दोनों में से दोनों तगड़ी टीम है और दोनों चाहेगी कि भाई हाई स्कोरिंग मैच करके ना, मतलब कि चेस करना मुश्किल कर दे सामने वाली टीम के लिए, ठीक है ना। तो यहां पर डिफेंड करना ज्यादा बेटर रहेगा दोनों टीमों के लिए। तो कोई भी टीम टॉस जीतेगी वो फर्स्ट बैटिंग करना पसंद करेगी। अब एवरेज स्कोर यहां पे एक का मैंने बता दिया। स्कोरिंग पर पर नजर डालोगे तो 11 बार 150 से नीचे बना है, वहीं पे 150 और एक के बीच में 8 बार बना है, और 170 एक के बीच में 7 बार और 190 से ऊपर 4 बार। देखो यहां पर 8 मैचेस टोटल इस ग्राउंड पे खेले गए हैं।
इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के, ठीक है ना। अब आठ में ज्यादातर मैच जो है ना, जो फर्स्ट बैटिंग किया है ना वो वीक टीम ने किया है, इसलिए स्कोर कम बना है। लेकिन इसका मतलब ये, ये मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे कम स्कोर बनेगा। अब यहाँ एक्सपेक्टेड स्कोर की बात करें, चाहे वो साउथ अफ्रीका हो या इंडिया हो, देखो इंडिया अगर फर्स्ट बैटिंग करती है तो 180 पार, फिर से मैं बता रहा हूं, ये जाने वाला है, 180 पार जाएगा। और अगर 180 पार चला गया ना तो चेस करना बड़ा ही कठिन होगा, फिर इंडिया अपने पाले में मैच को आराम से कर सकती है। वहीं पर साउथ अफ्रीका की बात करें तो मुझे लगता है कि 160 से लेके 170 के बीच में ही सिमट सकती है साउथ अफ्रीका, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना। अब एक नज़र यहाँ पे वेदर रिपोर्ट पे हम डाल लेते हैं तो 27.8 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे तापमान है, 78% ह्यूमिडिटी है, नमी है, क्लाउडी मौसम है, 82% बारिश का चांस है भाई, बारिश के यहाँ पर 82% चांस है। अब इस सिनेरियो में कैसे क्या करोगे सब कुछ एक एक करके बताऊंगा भाई आगे, ठीक है ना। चलो बढ़ते हैं आगे। अब यहाँ पे पिछले तीन मैचों का लेखा जोखा भी जानना जरूरी है। यहाँ पे आपको फाइनली पता चलेगा कि इस ग्राउंड पे क्या होता है। और ये दोनों टीम जो है स्ट्रॉन्ग ग्रैंड फिनाले में आई है। अब इन दोनों टीमों में कौन सी टीम बाजी मार सकती है और किस कंडीशन में बाजी मार सकती है, ये भी आपको यहाँ पे पता चलने वाला है। 23 जून 2024 को मैच हुआ यूएसए और इंग्लैंड के बीच में। यूएसए फर्स्ट बैटिंग करते हुए 115 रन बनाया, ठीक है ना, और यहाँ पे इंग्लैंड ने 117 रन बना करके इस मैच को चेज कर दिया था, ठीक है ना। वहीं पे बात करें पेसर को यहां पर सात विकेट्स मिले और स्पिनर को तीन विकेट्स मिले, ठीक है। अब आ जाओ यहां पे 21 जून 2024 की बात कर ले, यूएसए और वेस्ट इंडीज के बीच में मैच हुआ। यूएसए फर्स्ट बैटिंग करते हुए 128 रन का टारगेट दिया और वेस्ट इंडीज ने 130 रन बना करके इस मैच को चेज कर लिया। अब यहां पर देखने की जरूरत यह है कि ये दोनों मैच है ना यूएसए का था, यूएसए फर्स्ट बैटिंग किया, ठीक है ना। अब यूएसए उतना स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है जो हाई स्कोरिंग मैच कर दे, मतलब हाई स्कोर बना दे फर्स्ट इनिंग में। तो यहां पे आपने लो स्कोरिंग देखा मैच। अब देखो यहां पर पेसर को यहां पर पांच विकेट मिले और स्पिनर को यहां पर पांच विकेट्स मिले, ठीक है ना। अब आ जाओ यहां 20 जून 2024 की बात करें, इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में मैच हुआ। इंडिया फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ इक्यासी रन का टारगेट दिया, वहीं पे अफगानिस्तान 134 रन पे ही सिमट गई। अब देखो यहां पर पेसर को 10 विकेट्स मिले और स्पिनर को यहां पर 7 विकेट्स। तो यहां पर आपने देखा इंडिया फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ इक्यासी रन का टारगेट दिया था। तो आपने क्या समझा, यहां पर दो मैच चेस करते हुए जीता गया। क्यों जीता गया? क्योंकि फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम कमजोर थी और सेकेंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम मजबूत थी, इसलिए ऐसा हुआ, ठीक है ना। अब यहां पे देखो मजबूत टीम ने बैटिंग किया फर्स्ट बैटिंग, तो यहां पे तगड़ा स्कोर बना दिया। तो ये चीज है, यहां पे जो भी टीम टॉस जीतेगी वो डिफेंड करना पसंद करेगी, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। एक चीज आपने नोटिस किया कि यहाँ पर स्पिनर को भी विकेट्स मिलते हैं और पेसर को भी विकेट्स मिलते हैं, वो सारा कैलकुलेशन आगे आपको पता चलने वाला है। अब यहां पे देखो लो पेसर वर्सेज स्पिनर की हम यहां पे बात करें तो पेसर को टोटल यहां पर विकेट्स मिले हैं 22 पिछले तीन मैचों में।
ठीक है। वहीं पे स्पिनर को 15 विकेट्स मिले हैं। अब आ जाओ यहाँ पे पेसर को फर्स्ट इनिंग में 16 विकेट्स मिले हैं और सेकेंड इनिंग में यहाँ पर 6 विकेट्स मिले। तो फर्स्ट इनिंग में पेसर यहाँ पर ज़्यादातर विकेट्स लेकर जाते हैं, चूँकि यहाँ पर अब तक जो मैच, तीन मैचों का जो लेखा जोखा आपने देखा है, जिनमें एक मैच तो है ना, एक मैच सिर्फ स्ट्रॉन्ग का था जो इंडिया ने फर्स्ट बैटिंग किया था, और दो मैच यूएसए का था जो मतलब उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, इसलिए ज़्यादा विकेट्स गिरे फर्स्ट इनिंग में। ये चीज़ ध्यान में रखना। अब देखो यहाँ पे स्पिनर को दस विकेट्स फर्स्ट इनिंग में गिरे और सेकेंड इनिंग में पाँच विकेट। तो यहाँ भी फर्स्ट इनिंग में स्पिनर अच्छे खासे विकेट्स लेकर आपको दिख रहे हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या फर्स्ट इनिंग में ज़्यादातर विकेट्स गिर रहे हैं आपको देखने को यहाँ मिल जाएगा। बाईस और पंद्रह कितने हुए, तो बाईस पंद्रह हो गए सैंतीस। अब देखो सैंतीस हो गए। अब यहाँ पर 12 से 13 विकेट्स पर मैच में गिर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है भाई, इस मैच में भी विकेट्स गिर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा विकेट्स गिरेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपने देखा 16 और 10, 26 विकेट्स फर्स्ट मैच में, आ, मतलब फर्स्ट इनिंग में ही गिर गए थे पिछले तीन मैचों में। तो ऐसा नहीं है, 26 विकेट्स का मतलब ये होता है कि 8 से 9 विकेट्स जो है ना फर्स्ट इनिंग में गिरना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मुझे लगता है कि फर्स्ट इनिंग में ना पाँच से छः विकेट्स गिरता हुआ आपको दिखेगा, क्योंकि दोनों टीम स्ट्रांग है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और हेड टू हेड स्कोर्स की बात कर लें तो टोटल 26 मैचों में हम जानेंगे यहाँ पर 14 मैचेस विन किया किसने, इंडिया ने, और 11 मैचेस को विन किया साउथ अफ्रीका ने, ठीक है ना। अब यहां पर एक मैच रद्द हो गया था तो यहां पर इंडिया का ही पलड़ा भारी है। लास्ट पांच मैच की बात करें तो पांचों का पांच मैच इंडिया जीत के आ रही है, पांचों का पांच मैच लास्ट साउथ अफ्रीका जीत के आ रही है। अब आप देखेंगे तो मतलब आठ मैच इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंडिया ने खेला है, जिसमें एक मैच रद्द हो गया था और सात मैच को लगातार जीत के आ रही है। वहीं पे साउथ अफ्रीका आठों का आठ मैच जीत के आ रही है। तो पहली बार ऐसा हुआ है कि ग्रैंड फिनाले में दोनों टीम पहली बार एक मैच भी ऐसा नहीं है जो हार करा रही है, सारे का सारा सारा मैच है ना जीत के आ रही है। अब साउथ अफ्रीका के लिए आ, सबसे बड़ी बात यह है कि पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के इतिहास में फाइनल में पहुंच रही है, फाइनल में पहुंच रही है, तो इसके लिए ये भी एक इतिहास है। लेकिन क्या लगता है आपको, क्या ये फाइनल में बाजी मार पाएगी? बिल्कुल भी नहीं। इंडिया मेरा फेवरेट रहने वाली है और इंडिया ही इस मैच को जीतेगी, चाहे फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करे या सेकेंड इनिंग में बैटिंग करे, फर्क कुछ भी नहीं पड़ता, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर विनिंग परसेंटेज की हम बात कर लें तो 60% पिछले रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग इंडिया का पलड़ा भारी है, इंडिया जीत सकती है। वहीं पर 40% यहाँ पे चांस है साउथ अफ्रीका के जीतने का।
यहाँ पर मैंने आपको बता दिया हंड्रेड परसेंट मैं लेके जाऊँगा, जैसे पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि हंड्रेड परसेंट इंडिया जीतेगा और उसी के फेवर में टीम बनाऊंगा और ये भी मैच इंडिया ही जीतने वाली है, ठीक है। अब देखो ये मस्ट है पिक की हम बात करें उससे पहले हम चलते हैं, आ, चलते हैं कहाँ चलते हैं, सीधा चलते हैं प्लेइंग इलेवन पे और हम यहाँ पर देख लेते हैं कॉमन प्लेयर। तो यहाँ पर कॉमन प्लेयर की हम बात कर लें तो इंडिया की तरफ से सात ऐसे प्लेयर हैं जो कॉमन हैं। एक तो यहाँ पर रोहित शर्मा कॉमन प्लेयर, उसके बाद ऋषभ पंत, सूर्यकुमार यादव, अब आ जाओ हार्दिक पांड्या, यहाँ पर अक्षर पटेल, उसके बाद जसप्रीत बुमराह और कुलदीप यादव। ये सात ऐसे प्लेयर हैं जो कॉमन हैं आज के मैच में, ठीक है ना। अब देखो इधर से दो ही खिलाड़ी ऐसे हैं जो कॉमन हैं। यहाँ पे देखो क्विंटन डिकॉक कॉमन, उसके बाद आ जाओ यहाँ पर कगिसो रबाडा कॉमन। सिर्फ दो ही खिलाड़ी ऐसे हैं जो कॉमन हैं। अब ये सात का सात खिलाड़ी क्या ये सातों का साथ चलने वाले हैं, इस पर भी देखते एनालिसिस करने वाले हैं। विराट कोहली को लोग इग्नोर कर रहे हैं, क्या विराट कोहली का बल्ला इस मैच में नहीं चलेगा? क्योंकि सबसे टॉप क्लास, वर्ल्ड का टॉप क्लास का बैट्समैन है और टेक्निकल बल्लेबाज है। ये बात और है कि लगातार कई मैचों से चल पा नहीं रहा है, लेकिन क्या इस मैच में अच्छा परफॉर्म नहीं करने वाला है, ये भी आपको बताऊंगा। उसके बाद यहाँ पे क्विंटन डिकॉक क्या आज के मैच में फ्लॉप जा सकता है या फिर अच्छा खेल सकता है? उसके बाद रिजा हेंड्रिक्स हो गया, एडन मार्करम हो गया, क्या ये सब नहीं चलेंगे? हेनरिच क्लासेन क्या आज के मैच में अच्छा परफॉर्म करने वाला है, बताऊंगा। अंडीज नोर्जे क्या फ्लॉप जाएगा या फिर रबाडा बाजी मारेगा, सब कुछ बताऊंगा भाई, टेंशन लेने की आपको ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब हम सीधा चलते हैं जहां से आए थे वहीं पे हम चलते हैं और यहां पर हम देख लेते हैं। देखो हम यहां पर आ गए ऑलमोस्ट मस्ट है पिक, ठीक है ना। अब देखो पांच खिलाड़ी मैंने इंडिया की तरफ से फिक्स लेके जाना है, चाहे वो Grand League की टीम हो या फिर स्मॉल लीग की। वहीं पे दो खिलाड़ी मैं लेके जाऊंगा, कहां से लेके जाऊंगा, तो साउथ अफ्रीका की तरफ से लेके जाऊंगा। अब देखो पांच में कुलदीप यादव, उसके बाद जसप्रीत बुमराह, सूर्यकुमार यादव, हार्दिक पांड्या, ऋषभ पंत, ये पांच खिलाड़ी इंडिया की तरफ से मैं फिक्स करने वाला हूं। उसके बाद कगिसो रबाडा को फिक्स लेके जाऊंगा और एडन मार्करम को। ये टोटल सात प्लेयर मैं फिक्स लेके जा रहा हूं, ठीक है ना। ये सात प्लेयर मुझे लगता है कि आपको ड्रीम टीम में बनते हुए दिख सकते हैं। अब चलो सीबीसी का कॉम्बिनेशन देखते हैं। तो देखो यहां पर सीबीसी की कॉम्बिनेशन की हम बात करें तो पांच खिलाड़ी मैं ऐसे बताने जा रहा हूं जिनके इर्द गिर्द आपको सीबीसी नजर आने वाला है इस मैच में। अब वो पांच कौन से खिलाड़ी हैं ये जानना बहुत जरूरी है। तो देखो कुलदीप यादव इंडिया की तरफ से, जसप्रीत बुमराह, उसके बाद हार्दिक पांड्या, ये तीन ऐसे खिलाड़ी हैं ना जो इंडिया की तरफ से टॉप क्लास का परफॉर्म करता हुआ आपको दिखेगा और इन्हीं के इर्द गिर्द आपको सीबीसी नजर आने वाला है। वहीं पे कगिसो रबाडा, उसके बाद यहाँ पे क्विंटन डिकॉक, क्विंटन डिकॉक को अगर आप रखते हो तो कैप्टन ज़रूर से ट्राई करना, वाइस कैप्टन ज़रूर से ट्राई करना। तो ये पांच ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके इर्द गिर्द आपको सीबीसी नज़र आने वाले हैं। अब इसको रोटेट आप कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है ना, जितनी भी टीम बनाते हो उसके हिसाब से आप रोटेट कर सकते हो। चलो जो कंडीशन बताऊंगा उसके हिसाब से कर लेना, आगे सब कुछ आपको पता चलने वाला है। अब देखो प्लेइंग इलेवन की बात करें तो रोहित शर्मा, विराट कोहली ये दोनों ओपन करते हुए दिखेंगे। उसके बाद ऋषभ पंत वन डाउन पे, सूर्यकुमार यादव, शिवम दुबे, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल। उसके बाद आ जाओ जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव। कुछ ऐसा प्लेइंग इलेवन इंडिया कर सकता है। अब हम जान लेते हैं यहाँ पर साउथ अफ्रीका का प्लेइंग इलेवन क्या कहता है। तो रिजा हेंड्रिक्स के साथ क्विंटन डिकॉक आपको खेलता हुआ नजर आएगा, ठीक है। वहीं पे एडन मार्करम, हेनरिच क्लासेन, उसके बाद David Miller, Tristan Stubbs, Marco Jansen, Kagiso Rabada, Anrich Nortje, Tabraiz Shamsi और केशव महाराज। कुछ ऐसा प्लेयर साउथ अफ्रीका कर सकता है। अगर इन दोनों टीमों में कुछ भी बदलाव होता है ना तो वो मैं आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म करूंगा, जिसका लिंक इस वीडियो को मैं डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और फर्स्ट कमेंट में टॉप पे पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो जाओ फटाफट से ज्वाइन कर लो टेलीग्राम। अब देखो यहाँ पर बात कर लें भाई, यहाँ पर बात कर ले विकेट कीपर सेक्शन की। अब यहाँ से आपका डेप्थ एनालिसिस शुरू होता है, ठीक है ना, डेप्थ एनालिसिस शुरू होता है। अब यहाँ से कितने खिलाड़ी आपको लेके जाना है, कौन इंपॉर्टेंट रह सकता है, किस कंडीशन में रह सकता है, वो आपको फाइनली पता चलने वाला है। ऋषभ ऋषभ पंत की बात करें, कम लोग लेके जा रहे हैं, लगभग 60 से पैंसठ परसेंट लोग लेके जा रहे हैं, मतलब कि 60 से पैंसठ परसेंट लोग ही लेके जा रहे हैं। तो मैं 60 से ऊपर जितने भी खिलाड़ी है उसको मैं हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ी की कैटेगरी में रखता हूँ। अब देखो यहाँ पर पिछले मैच में परफॉर्म नहीं कर पाया, चालीस रन पे आउट हो गया था, जैसा कि मैंने बताया भी था आपको कि किस कंडीशन में लेके नहीं जाना। मैंने बोला था कि फर्स्ट इनिंग में अगर बैटिंग आती है तो ऋषभ पंत को ड्रॉप कर सकते हो, और वाकई में फ्लॉप गया, ठीक है ना। तो आज के इस मैच में ऋषभ पंत चलने वाला है, आप लेके जा सकते हो दोनों कंडीशन में, दोनों, चाहे फर्स्ट इनिंग में बैटिंग हो या सेकंड इनिंग में, ठीक है। अब क्विंटन डिकॉक की बात करें तो क्विंटन डिकॉक, देखो एक खिलाड़ी से ऋषभ पंत को खतरा रहेगा, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। क्विंटन डिकॉक की बात करें तो पाँच रन, बारह रन, पैंसठ रन, चौहत्तर रन, इस तरह से भाई। अब हेड टू हेड में बात करें तो नौ मैच खेला हुआ, तीन सौ बारह रन बना के चौवालीस के एवरेज से खेलता है, तो इंडिया के अगेंस्ट अच्छा करता है, लेकिन मुझे लगता है कि ज़्यादा उम्मीद है कि ये फ्लॉप जाएगा। अगर देखो, अगर फर्स्ट इनिंग में बैटिंग आती है तो ड्रॉप करके जाना भाई, सब लोग फर्स्ट इनिंग में लेके जाएंगे, लेकिन आपको ड्रॉप करना है। सेकेंड इनिंग के लिए आप ट्राई कर सकते हो, सेकेंड इनिंग के लिए क्विंटन डिकॉक को आप ट्राई कर सकते हो। हेनरिच क्लासेन हंड्रेड परसेंट दोनों कंडीशन में आप लेके जाना इंपॉर्टेंट रहेगा। सत्ताईस के एवरेज से खेलता है और एक मैच में चलता है, दूसरे में नहीं चलता है, तो इस तरह से है इसका। बाकी ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा लेके जाना, ठीक है ना। यहाँ से कितने खिलाड़ी लेके जा सकते हो, तो मुझे लगता है कि आप दो खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, टीम टीम का हिस्सा बनता हुआ दिख सकता है, या फिर आप ज़्यादा टीम बनाते हो तो तीनों को के, सा, के साथ भी आप जा सकते हो, कम लोग लेके जाएंगे, इसका फ़ायदा आपको उठाना चाहिए, लेकिन दो खिलाड़ी तो टीम टीम में बनता हुआ आपको दिख सकता है। आगे बढ़ते हैं, आगे बैटिंग सेक्शन की बात कर लें भाई, ये सेक्शन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। ऋषभ यहाँ पे रोहित शर्मा, उसके बाद विराट कोहली और सूर्यकुमार यादव, ये आपको नजर आएंगे खेलते हुए इंडिया की तरफ से। वहीं पे रिजा हेंड्रिक्स, उसके बाद डेविड मिलर और ट्रिस्टन स्टब्स, ये तीन खिलाड़ी नजर आएंगे आपको साउथ अफ्रीका की तरफ से खेलते हुए। अब बात करें यहाँ पे रोहित शर्मा की, तो रोहित शर्मा संतावन, बानवे, तेईस इस तरह से। रोहित शर्मा का बल्ला क्या इसमें चलेगा? भाई रोहित शर्मा का बल्ला फिर से चल सकता है। अगर ड्रॉप भी आपको करना होगा ना तो मैं आपको बता दूं सेकेंड इनिंग के लिए ड्रॉप करना, अदरवाइज आपको ड्रॉप करने की ज़रूरत नहीं है। दोनों कंडीशन में वैसे मैं लेके जाने वाला हूं, मुझे लगता है कि दोनों कंडीशन के लिए आपके लिए बहुत ही अच्छा रह सकता है। विराट कोहली की बात करें, विराट कोहली मुझे लगता है कि विराट कोहली सेकेंड इनिंग के लिए ज़्यादा बेटर रहेगा और फर्स्ट इनिंग में भी आप ट्राई कर सकते हो, चूंकि टेक्निकल बल्लेबाज है, अभी तक वैसा खेल निकल के आया नहीं, वैसा स्कोर बना नहीं है, तो हो सकता है कि इस मैच में अच्छा कर दे। तो आपको सेकेंड इनिंग के लिए ट्राई करना है, फर्स्ट इनिंग में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। वैसे मैं तो फर्स्ट इनिंग में भी ट्राई करूंगा, जैसे कि मान लो आ, तीन टीम बनाता हूं तो तीन टीम में एक टीम में दोनों को रखूंगा, फिर दूसरी टीम में जैसे कि सेकेंड इनिंग में अगर बैटिंग आती है तो रोहित शर्मा के साथ मैं विराट कोहली को तो लेके जाऊंगा एक टीम पे, और एक टीम पे रोहित शर्मा को सिंगल ट्राई करूंगा और एक टीम पे रोहित शर्मा को ड्रॉप करके विराट कोहली को सिंगल ट्राई करूंगा। ये तीन टीम मैं इस तरह का लेके जाऊंगा, क्योंकि मुझे इन दोनों में से थोड़ा सा डाउट है कि कौन चलेगा, लेकिन मुझे लगता है कि फर्स्ट इनिंग के लिए रोहित शर्मा बेटर रहेगा और सेकेंड इनिंग के लिए विराट कोहली। सूर्य कुमार यादव दोनों कंडीशन में चलने वाला है। सूर्य कुमार यादव का बल्ला चूंकि यहाँ पर अड़सठ के एवरेज से खेलता है भाई, अड़सठ के एवरेज से खेलता है, किसके अगेंस्ट? साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। और तिरपन के एवरेज से खेलता है इस ग्राउंड पे, तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। सूर्य कुमार यादव दोनों कंडीशन में आप लेके जा सकते हो। अब देखो रिजा हेंड्रिक्स की बात करें तो उनतीस रन जीरो उन्नीस ग्यारह बहुत ही ख़राब प्रदर्शन है, चौबीस का हालांकि एवरेज है इंडिया के अगेंस्ट। वहीं पे डेविड मिलर की बात करें, डेविड मिलर चार ते, तैंतालीस इस तरह से सत्रह सत्रह मैच खेला हुआ, चार सौ इकतीस रन बना करके यहाँ पर छब्बीस के एवरेज से खेलता हुआ है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर ट्रिस्टन स्टम्प अच्छा कर सकता है, आप ट्रिस्टन स्टम्प के साथ जा सकते हो। अगर रीजा हेंड्रिक्स को ट्राई भी करना है तो आप फर्स्ट इनिंग के लिए ट्राई करना, सेकेंड इनिंग के लिए मत करना भाई। सेकेंड इनिंग के लिए मुझे लगता है कि ये फ्लॉप जा सकता है। बाकी यहाँ डेविड मिलर को मैं लेकर नहीं जाने वाला, ट्रिस्टन स्टम्प अच्छा कर सकता है, दोनों कंडीशन में आप ट्राई कर सकते हो। ये खिलाड़ी ना उभर के आ सकता है, वैसे फर्स्ट इनिंग के लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं उससे पहले एक चीज़ और मैं आपको क्लियर कर दूं, यहाँ पर क्लियर करना ज़रूरी है कि कितने खिलाड़ी लेके जाना है। तो मुझे लगता है कि सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मेरा फेवरेट इन दोनों में से कोई एक होगा, ठीक है ना। वैसे सूर्य कुमार यादव में यहाँ पर मेरा फेवरेट रहेगा और यहाँ पर मेरा क्रिस्टन स्टम्प फेवरेट रहेगा। देखो यहाँ पर ना मुझे लगता है कि तीन से चार खिलाड़ी निकल के आ सकता है। वैसे तीन ड्रीम टीम का हिस्सा बनता हुआ आपको दिख सकता है, तीन खिलाड़ी, तो उसके हिसाब से आप कर सकते हो। अब यहाँ पे बात कर लें ऑलराउंडर सेक्शन में, ये सेक्शन भी बड़ा ही इंपॉर्टेंट है भाई। देखो शिवम दुबे और हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, उसके बाद अक्षर पटेल, ये चार खिलाड़ी आपको नजर आएंगे कहाँ से, इंडिया की तरफ से खेलते हुए। अब इन चारों में इंपॉर्टेंट कौन रहेगा, तो मैं आपको बता दूं शिवम दुबे फेल जाएगा, लेके मत जाना। हार्दिक पांड्या को लेके जाना है, ये बंदा आपको बैटिंग से भी पॉइंट दे सकता है, उसके बाद बॉलिंग से भी पॉइंट दे सकता है, तो ये बंदा तो ड्रीम टीम में का मेंबर रहेगा ही रहेगा। रविंद्र जडेजा की बात करें, लेके जाना नहीं बनता यार, बहुत ही ख़राब प्रदर्शन कर रहा है। अक्षर पटेल की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में जब बॉलिंग आए तो ट्राई करना, अदरवाइज आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। यहाँ पे एरन मार्करम मुझे लगता है कि इस मैच में आपको ड्रीम टीम में बनता हुआ देख सकता है। दोनों कंडीशन में आप लेके जा सकते हो। मार्को जेनसन को आप चाहो तो फर्स्ट इनिंग में ट्राई करना जब बॉलिंग आए, अदरवाइज आप ड्रॉप करके जा सकते हो। वैसे देख सकते हो दो मैच में दो विकेट है हेड टू हेड में, ठीक है ना। अब यहाँ से कितने खिलाड़ी लेके जाना है, मेरा फेवरेट सबसे पहले मैं बता दूं हार्दिक पांड्या मेरा फेवरेट रहने वाला है। यहाँ पे अक्षर पटेल फर्स्ट इनिंग में अगर बॉलिंग आती है तो मेरा फेवरेट रहेगा। उसके बाद यहाँ पे एरन मार्करम मेरा फेवरेट रहने वाला है। दो से तीन का कॉम्बिनेशन यहाँ पे आप रख सकते हो। आ, दो से तीन खिलाड़ी आपको ड्रीम टीम में बनते हुए यहाँ पे दिख सकते हैं। बाकी मैंने कंडीशन आपको बता ही दिया। चलो अब बॉलिंग सेशन में आ जाते हैं। देखो बॉलर्स की हम बात करें तो यहाँ पर विकेट्स बहुत अच्छे खासे गिरते हैं। देखो जसप्रीत बुमराह, उसके बाद कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह, ये तीन खिलाड़ी आपको नजर आएंगे खेलते हुए इंडिया की तरफ से। तो अब इन तीन खिलाड़ियों में लेके किसके किसको जाना है, तो लगातार देख सकते हो जसप्रीत बुमराह अच्छा कर रहा है। और यहाँ पे हेड टू हेड में बात करें तो दो मैच खेला हुआ है, एक विकेट लिया हुआ है। और वहीं पे बात करें एक मैच में तीन विकेट लिया हुआ है, इंपॉर्टेंट रहेगा, इस मैच में भी विकेट लेता हुआ दिखेगा। कुलदीप यादव को तो हर हाल में लेके जाना है। अब देख सकते हो लगातार विकेट ले रहा भाई, पीछे मैच में मैंने बोला था आपको दो से तीन विकेट लेके देगा और लेके दिया, ठीक है ना। उससे पहले भी बोला था विकेट लेके देगा, दिया। अब देखो यहाँ पर हेड टू हेड की बात करें, दो मैच खेला हुआ, छः विकेट लेके गया हुआ है भाई, साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट बहुत अच्छा करता है। वहीं पे वहीं पे एक मैच खेला हुआ, दो विकेट लेके गया, वो वहीं पे भी अच्छा रिकॉर्ड है। तो ये खिलाड़ी ना दोनों कंडीशन में इंपॉर्टेंट रहेगा। सीबीसी बना के जा सकते हो। अर्शदीप सिंह की बात करें, पीछे मैच में विकेट लेस रहा, उससे पहले तीन विकेट, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले तीन विकेट। मैंने बोला था कि से, सेकेंड इनिंग में अगर अर्शदीप सिंह की बॉलिंग आती है तो नहीं रखना, मैंने पिछले वीडियो में बोला था और ठीक वैसा ही हुआ। सेकेंड इनिंग में बॉलिंग इंडिया की आई, विकेट विकेट लेस रहा। मैंने बोला था फर्स्ट इनिंग में जब बॉलिंग आए तो रखना, ठीक है ना।
तो अर्शदीप सिंह के साथ कुछ ऐसा ही है कि इस मैच में आप ट्राई कर सकते हो, फर्स्ट इनिंग में जब बॉलिंग है तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है ना। अब देखो कगिसो रबाडा की बात करें, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, लगातार विकेट ले रहा है, लेकिन यहाँ पे देखो बारह मैच खेला हुआ इंडिया के अगेंस्ट, आठ ही विकेट लिया हुआ है। इंडिया के अगेंस्ट उच्चा उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ना बहुत अच्छे टच में तो आपको विकेट लेता हुआ ये बंदा दिख सकता है। और नीचे नोटजे की बात करें, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, इस तरह से नौ में यहाँ पर छः ही विकेट है। तो मुझे लगता है कि उतना खास परफॉर्म निकल के नहीं आएगा इंडिया के अगेंस्ट, चूँकि सामने स्ट्रॉन्ग टीम है, लेकिन फिर भी आपको ड्रीम टीम में बनता हुआ दिख सकता है। हालांकि बड़ा परफॉर्म निकल के नहीं आए आ, नहीं आए वो अलग बात है, लेकिन ड्रीम टीम का हिस्सा आपको बनता हुआ दिख सकता है। वो भी मुझे लगता है कि फर्स्ट इनिंग में जब बॉलिंग आए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। केशव महाराज, केशव महाराज और तबरेज़ शम्सी में से कोई एक ड्रीम टीम का हिस्सा आपको बनता हुआ दिख सकता है, आप उसको रोटेट कर सकते हो, ठीक है ना, इन दोनों खिलाड़ियों में से। अब देखो तबरेज़ शम्सी बहुत अच्छे टच में है। अब यहाँ पे बात करें, बारह मैच खेला हुआ इंडिया के इंडिया के अगेंस्ट, साथ ही विकेट लिया हुआ है। अब यहाँ पे बात करें केशव महाराज की, तो पिछले मैच में विकेट लेस रहा, एक उससे पहले एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, लगातार विकेट ले रहा था। इंडिया के अगेंस्ट दस मैच खेला हुआ है और दस विकेट लेके गया हुआ है। तो ये चीज़ देखना, इन दोनों में से कोई एक टीम टीम में रह सकता है। अब यहाँ से मेरा फेवरेट कौन होने वाला है? जसप्रीत बुमराह मेरा फेवरेट, कुलदीप यादव फेवरेट, और फर्स्ट इनिंग में अगर बॉलिंग आती है तो अर्शदीप सिंह मेरा फेवरेट। अब आ जाओ यहाँ पे, कगिसो रबाडा मेरा फेवरेट रहेगा। अब इन दोनों में से कोई एक रहेगा। देखो चार से पाँच खिलाड़ी आप लेके जा सकते हो बड़े शौक से। मुझे लगता है कि ड्रीम टीम में आपको पांच खिलाड़ी यहाँ से बनते हुए दिख सकते हैं, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, उसके अकॉर्डिंग आप अपनी टीम बना सकते हो। अब देखो यहाँ पर स्टार्टिंग ओवर कौन करेगा, तो जसप्रीत बुमराह इंडिया की तरफ से, अर्शदीप सिंह ये करते हुए देखेंगे। मिडिल ऑर्डर में अक्षर पटेल, हार्दिक पांड्या, कुलदीप यादव। डेथ ओवर यहाँ पर जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह करते हुए नजर आएंगे। साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करें, स्टार्टिंग ओवर यहाँ पे रवाडा और नॉर्टजे करता हुआ दिखेगा। वहीं पर मिडिल ऑर्डर में मार्को जेंसन और केशव महाराज, तबरेज़ शम्सी। बात करें डेथ ओवर की तो रवाडा और नॉर्टजे ये आपको डेथ ओवर करते हुए नजर आएंगे। इसके अकॉर्डिंग बॉलर्स को आप इजीली अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो और अच्छे से सिलेक्शन कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे ट्रम्प प्लेयर की हम बात करेंगे भाई। हाँ देखो आगे गिब्बे का सवाल भी आ रहा है भाई, सवाल जानना ज़रूरी है। हाँ बात करें यहाँ पर ट्रम्प प्लेयर की, तो देखो ट्रम्प प्लेयर इस मैच में विराट कोहली ट्रम्प प्लेयर का काम कर सकता है। वहीं पे बात करें तो अर्शदीप सिंह इस मैच में ट्रम्प प्लेयर का काम कर सकता है, लेकिन फर्स्ट इनिंग के लिए, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पर, यहाँ की बात कर रहे हैं तो हेनरिच क्लासेन ट्रम्प प्लेयर इस मैच में, ट्रिस्टन स्टब्स ट्रम्प प्लेयर, ये दो ये खिलाड़ी इधर से और दो इधर से मैंने बता दिया, टोटल चार ट्रम्प प्लेयर मैंने आपको बता दिया। इसके अकॉर्डिंग आप Grand League में खिलाड़ियों को रोटेट कर सकते हो। अब देखो प्लेयर मैचअप की बात कर लें रोहित शर्मा को रवाडा ने 32 बॉलों में 28 रन देकर के दो बार आउट किया हुआ है, तो रोहित शर्मा का कहीं ना कहीं खतरा बना रहेगा रोहित शर्मा के ऊपर रवाडा का, ठीक है। डिकॉक को अर्शदीप सिंह ने तेरह बॉलों में बारह रन देकर के दो बार आउट किया हुआ है, तो अर्शदीप सिंह का जलवा रहेगा डिकॉक के ऊपर। अब बात कर ले ऋषभ पंत को महा, केशव महाराज ने आठ बॉलों में छः रन देकर के दो बार आउट किया हुआ है, तो केशव महाराज का कहीं ना कहीं दबाव रहेगा ऋषभ पंत के ऊपर। रिजा हेंड्रिक्स को हार्दिक पांड्या ने एक बार आउट किया हुआ है, ठीक है ना। तो ये प्लेयर मैचअप है, इसके अकॉर्डिंग भी आप खिलाड़ियों का सिलेक्शन कर सकते हो, ठीक है ना। चलो अब यहाँ पर दोस्तों चलते चलाते आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ ना, तो जल्दी से कर लो भाई। यहाँ पे आपको बटन दिख रहा होगा, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और साथ में आपको बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना है। साथ ही आपको Telegram Channel से ज्वाइन हो जाना है, क्योंकि यहाँ पर सब कुछ मैं फ्री में अपडेट करता हूँ, आप देख सकते हो सारा कुछ फ्री में अपडेट देता हूँ। तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में टॉप पे पिन किया हुआ मिल जाएगा Telegram Channel का, तो जाओ फटाफट से कर लो। आज का भी वही सवाल है, कैप्टनसी पारी कौन खेलेगा और उसके फैंटेसी पॉइंट्स कितने होंगे, उस खिलाड़ी का नाम और फैंटेसी पॉइंट्स बताना है। जैसे कि नब्बे से पंचानवे, एक सौ से लेकर के एक सौ पाँच, ये एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, बाकी आपको क्या लगता है वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। और दोस्तों मैंने आपसे सवाल पूछा है कि इस मैच को कौन जीत सकती है, कौन अपने पाले में कर सकती है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। आपके कमेंट का हमें इंतज़ार रहेगा। Thank you so much.